नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी उत्तराखंड से। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी कि जो इस समय भयंकर ठंड पड़ने लग गई है, नवंबर ख़त्म होने लग गया है, तो इस समय अगर आप नर्सरी जाते हैं तो नर्सरी में जाकर कौन से ऐसे प्लांट हैं जिनको लाने की बिल्कुल गलती ना करें। ऐसे बहुत सारे permanent plants होते हैं दोस्तों, नर्सरी में तो सभी तरह के प्लांट होते हैं, सीजनल भी होते हैं और जो सर्दियों में बहुत permanent plants हो वो भी चलते हैं और जो है गर्मियों के प्लांट भी होते हैं जो कि मतलब इस समय अच्छी ग्रोथ नहीं होगी, उनको लाने से आपका अनुभव जो है Gardening के प्रति अच्छा नहीं रहेगा। तो मैं आज आपको ऐसे 21 से ज़्यादा प्लांट के नाम बताऊंगी जिनको सर्दियों में लाने की हो सके तो गलती ना करें। आपके पास ये प्लांट नहीं है, थोड़े समय रुक जाइए, फरवरी मार्च में इस प्लांट को लाएंगे। तो ऐसे कौन-कौन से प्लांट हैं मैं एक एक करके आपको नाम बताती हूँ। सबसे पहला प्लांट दोस्तों crotan. नर्सरी में जाते हैं तो crotan के प्लांट आपको नर्सरी में जरूर मिलेंगे। नर्सरी में जो है हर तरह के crotan के प्लांट इस समय भी उन लोगों के पास होते हैं, क्योंकि उन्होंने उनको इस तरीके से ग्रीन नेट के नीचे और जो है कम एक झुंड में इस तरह से रखा होता है, तो उनके प्लांट तो चल जाते हैं, उनके भी कुछ कुछ प्लांट मरते ही हैं। पर हम लोग जो घर में लेके आते हैं, जैसे कि बेंगलोरी crotan है, इसको इस समय लाने की बिल्कुल गलती ना करें, क्योंकि crotan जो है इस समय पत्ते वगैरह गिरा सकता है और आपका जो है एक तो उसको ट्रांसपोर्टेशन का शौक लगेगा, वहाँ से नर्सरी से आप उसको घर में लाएंगे, घर में लाने के बाद जो है इस समय इसको लगाने से कई बार आपको निराशा हो सकती है। तो crotan के प्लांट जो है हो सके तो कुछ समय के लिए आप रुक जाएं। सेकंड होता है दोस्तों drecena. drecena भी बहुत सुंदर permanent plants है, तो इसको भी, पर ये सर्दियां इनको बहुत कम पसंद होती हैं, इसलिए drecena के प्लांट को भी आप नर्सरी से अभी लाना अवॉइड करेंगे तो सही रहता है। दोस्तों मैं आपको कुछ फूलों वाले पौधों के नाम बताऊंगी और कुछ ऑर्नामेंटल प्लांट के नाम बताऊंगी। फिर आते हैं हमारे एक्जोरा। एक्जोरा के प्लांट जो है नर्सरी से इस समय कोई ना लेकर आए तो अच्छा ही रहेगा, क्योंकि एक्जोरा को जो जितनी ज़्यादा मात्रा में धूप चाहिए, जितनी अच्छी धूप चाहिए होती है वो इस समय नहीं होती, तो एक्जोरा के प्लांट की बहुत अच्छी ब्लूमिंग नहीं होती है, इसलिए एक्जोरा के प्लांट को हो सके तो अभी लाना से अवॉइड करना चाहिए, फरवरी मार्च में ही इन प्लांट को लाना चाहिए। अब मैं बात करूं दोस्तों चाइनीज एवरग्रीन। ये हमेशा हरे भरे दिखने वाले एवरग्रीन प्लांट तो होते हैं, पर ये सर्दियां को जो है इनको भी कम पसंद होती हैं, थोड़ी सी हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट को पसंद होता है, तो चाइनीज एवरग्रीन के प्लांट को भी अब नर्सरी से इस समय नहीं लाना चाहिए। ये है नर्सरी में मिलने वाले, पूरी साल मिलने वाले जो प्लांट होते हैं lipistic aglonema की, इसकी बहुत सारी वैरायटी आपको नर्सरी में मिल जाएंगी, पर हो सके तो इस समय इसको भी अवॉइड करना चाहिए। इन प्लांट को आप पूरे साल लगाइए, पर ये बहुत सर्दी जब पड़ती है और बहुत ज़्यादा जब गर्मी पड़ती है तब ये प्लांट सीजन जो होता है इन प्लांट को पसंद नहीं होता। फिर इतने महंगे प्लांट आप नर्सरी से लाएंगे और मर जाता है तो बहुत दुख होता है उसका, क्योंकि इस समय जो है फंगस जल्दी क्रिएट होती है और इन प्लांट को फंगस ही खत्म कर देती है। नेक्स्ट है फाइकस के प्लांट। दोस्तों फाइकस की प्लांट भी भरपूर सर्दी में नहीं लाने चाहिए, क्योंकि इनमें भी पतझड़ जैसा आ जाता है। तो इन प्लांट को अभी अगर आप लाएंगे तो कई बार जो होते हैं, क्योंकि ये छूते ही पत्ते गिराने लग जाते हैं, इतने नाजुक हो जाते हैं। मैंने तो इनकी बहुत केयर कर रखी है, तब आपको देखिए इसमें ग्रोथ भी दिखने लगी होगी। पर इस प्लांट को जिनकी यहाँ धूप कम होती है तो उन लोगों को तो बिल्कुल ही लाना अवॉइड करना चाहिए। नेक्स्ट है पेंटाज के प्लांट। पेंटाज के प्लांट भी अब नर्सरी से इस समय लाना अवॉइड करिए, इसको जो है पूरी साल लगते हैं, जो आपके पास पुराने प्लांट है उन्हीं की केयर करिए, नए प्लांट ना लाएं तो अच्छा रहता है इस समय।
नेक्स्ट आता है ब्लीडिंग हार्ट। ब्लीडिंग हार्ट भी सर्दियों में बहुत अच्छी ग्रोथ नहीं करते हैं, इनमें भी बहुत ज़्यादा ब्लूमिंग आपको नहीं मिलेगी। तो ब्लीडिंग हार्ट के प्लांट को भी आप सर्दियों में लाना अवॉइड करना चाहिए। इन प्लांट भी फरवरी मार्च के बाद ही नर्सरी से लाना चाहिए अगर ये permanent plants आप लगाने के शौकीन हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारी मधुमालती। मधुमालती भी इसकी जो है पॉट में लगाने वाली वैरायटी सब नर्सरी में तो अवेलेबल होती हैं, पर मधुमालती को भी अब बहुत सर्दी में लाना अवॉइड करना चाहिए। ये प्लांट भी बहुत सर्दी में अच्छी ग्रोथ नहीं करते, सिर्फ मात्र इसके जो है पत्ते झड़ के प्लांट में डंडी डंडी रह जाती है, अच्छी नहीं लगती है, इसलिए इस प्लांट को लाना अवॉइड कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं हमारे अपराजिता। अपराजिता को भी नर्सरी से अब लाना अवॉइड करना चाहिए। अपराजिता में देखिए इस तरह की फलियां बहुत ज़्यादा बन गई होंगी, तो इनके सीड संभालने का समय है इस समय, ना कि इसके नए प्लांट लाने का समय है। तो अपराजिता के प्लांट को भी अब नर्सरी से इस समय नहीं लाना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों डेविल्स बैकबोन। डेविल्स बैकबोन का ऐसा प्लांट है दोस्तों, पहले पहले ये पत्ते जो है अपने ग्रीन से जो इसे सुंदर कलर होते पत्ते को थोड़ा मोड़ना शुरू करता है, फिर ये रेड करना शुरू करता है, फिर धीरे धीरे जो है आपको इसके प्लांट के ऊपर एक पत्ता नहीं मिलेगा। तो डेविल्स बैकबोन की बहुत सुंदर सुंदर वैरायटी तो आती है, पर इन प्लांट को अब नर्सरी से लाना अवॉइड करना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों गोरी चोरी। ये गोरी चोरी का प्लांट है। अगर आपके प्लांट पॉट में लगा रखे हैं तो गोरी चोरी के प्लांट आप सर्दियों में जो है जब जैसे ठंड पड़ी है तो लास्ट ब्लूमिंग चल रही है हमारे यहाँ, तो इसके बाद इनकी ब्लूमिंग खत्म होगी और ये पत्ते गिराएंगे। जनवरी फरवरी में तो इन पर बिल्कुल कुछ आपको दिखेगा नहीं, अच्छे नहीं लगते प्लांट, इनकी शो ही नहीं रहती है। तो इन प्लांट को टिकोमा की बहुत सारी वैरायटी है, टिकोमा की वैरायटी के अंतर्गत ही आते हैं। ये देखिए मैंने तो बहुत पहले से अपने टिकोमा हटा दिए हैं अपने गार्डन से, तो अपने टिकोमा को जो है गर्मियों के लिए मैंने सेव कर रखा है, तो इनको जो है अब नर्सरी से लाने का समय इस समय नहीं होता है। नेक्स्ट है खूबसूरत फाइलोडेंड्रम। दोस्तों फाइलोडेंड्रम भी इस सर्दी में बहुत अच्छी ग्रोथ नहीं करेंगे, तो इनके प्लांट को भी आप नर्सरी से न लाएं तो ठीक है। बस ये जो है हम फरवरी मार्च में जब इनकी ग्रोइंग सीजन शुरू होता है तभी लाना, और पूरे साल बरसात में तो इनकी ग्रोथ ज़्यादा भरसक होती है, पर जो है बहुत सर्दियों में जो है मनी प्लांट की वैरायटी या फिर इस तरह की वैरायटी जो होती है ये महंगे प्लांट्स में से आते हैं, इनको नहीं लाना चाहिए मेरे ख्याल से। ये है एंजॉय पोथोज और मार्बल क्वीन पोथोज। दोस्तों ये प्लांट जो होते हैं इस समय बहुत अच्छे नहीं चलते हैं, जिस तरह से मनी प्लांट वगैरह है, फाइलोडेंड्रम है, उसी तरह से ये महंगे प्लांट अब नर्सरी से नहीं लाने चाहिए। ये प्लांट जो है वो बहुत कॉस्टली भी आते हैं नर्सरी में भी, तो इनको जो है बहुत ठंड में आपने बचा के चलना है। आपके पास पुराने प्लांट हैं तो नए प्लांट में इस समय लाने से आपका अनुभव इसके प्रति अच्छा नहीं रहता है। दोस्तों इसके बाद जो है हम बात करते हैं फर्न की। एस्पेरस फर्न हो, बूस्टन फर्न हो या फिर फॉक्सटेल फर्न हो, कोई भी फर्न की वैरायटी बहुत सर्दी में अच्छी ग्रोथ नहीं करती है, तो इनको भी आप जो है इस समय नर्सरी से नहीं लाएंगे तो इनके प्रति आपका अनुभव अच्छा रहेगा। ये प्लांट भी अभी जो विंटर में जो अच्छी फ्लावरिंग करते हैं, जो अच्छी, क्योंकि इस समय seasonal plant का समय होता है और कुछ permanent plants है जो इस सर्दियों में बहुत अच्छी ब्लूमिंग करते हैं, बहुत अच्छी ग्रोथ रहती है, उन प्लांट को लाएं, न कि अगर आप नर्सरी जाते हैं तो इस तरह की वैरायटी लाएं। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों पेंडानस। पेंडानस भी ऐसा प्लांट है जिसकी अब सर्दियों में ग्रोथ जो होती है कम हो जाती है, रुक जाती है, बहुत अच्छे प्लांट की खूबसूरती नहीं है। हालांकि मेरे प्लांट जो है अभी अच्छे चल रहे हैं क्योंकि ये हमारे पुराने permanent plants हैं। permanent plants जो पुराने होते हैं हमारे, उनको जो है इस क्लाइमेट में रहने की आदत हो जाती है और उसके अलावा उनकी इम्यूनिटी पावर बढ़ जाता है। जो नए प्लांट लेके आते हैं, एक तो हम उसको दूसरी जगह से लेके आते हैं, उनको शौक लगा होता है, वो प्लांट इस समय कई बार अच्छे नहीं चलते। तो पेंडानस प्लांट को भी अब लाना अवॉइड करना चाहिए। रबर प्लांट एक देखिए ऑर्नामेंट प्लांट है, permanent plants होते हैं, इनको भी सर्दियों में लाना आप अवॉइड करेंगे तो अच्छे रहते हैं। ये प्लांट भी अब इनकी खूबसूरती बहुत सर्दियों में अच्छी नहीं रहती है। दोस्तों पारिजात के प्लांट भी जो हैं आप सर्दियों में बहुत ज़्यादा ब्लूमिंग नहीं करते तो और इनकी ग्रोथ भी अच्छी नहीं होती। तो पारिजात के वगैरह की प्लांट जैसे पारिजात है, इसके अलावा मोंगरा, ये प्लांट भी आप सर्दियों में नर्सरी से लाना अवॉइड करना चाहिए। चांदनी प्लांट भी सर्दियों में बहुत अच्छे नहीं चलते हैं। इनके पास पुराने प्लांट जो है इनको धूप में रखिए, नहीं तो इनके ऊपर जो है एक फंगस की जैसी लय लग, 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 लग जाती है तो और या फिर इनको क्रोन भी कर सकते हैं इस समय। जब अगर प्लांट बहुत धूप वाले एरिया में रखा है तब इसकी क्रोनिंग करिए, छाया वाले एरिया वाले प्लांट की क्रोनिंग नहीं करनी चाहिए अब बहुत ठंड में। चंपा के प्लांट जो है नर्सरी से लाने की गलती ना करें, ये प्लांट भी सर्दियों में बहुत अच्छी ग्रोथ और बहुत अच्छी ब्लूमिंग नहीं कर सकते। ये दिखा रही हूँ मैं आपको साबनी, जिसको कि सर्दियों में नहीं लाना चाहिए। ये प्लांट जो है गर्मी में अच्छी ग्रोथ करते हैं और सावन का महीना तो इनके लिए बहुत अच्छा होता है, तो इन प्लांट को भी इस सर्दियों में न लाएं नर्सरी से। इसके बाद है दोस्तों जेट्रोफा। जेट्रोफा के प्लांट भी अब बहुत सर्दियों में नर्सरी से लाना अवॉइड करना चाहिए। ये प्लांट भी सर्दियों में बहुत अच्छी ब्लूमिंग और बहुत अच्छी इनमें ग्रोथ नहीं होती। पुराने प्लांट जो लेगी लेगी हो जाएंगे, जैसे मेरा प्लांट लेगी हो गया है, इनकी सबकी कटिंग कर दी जाएगी। अभी कटिंग करके धूप वाले एरिया में ही इन प्लांट को रखना चाहिए, तभी इसमें थोड़े से अभी थोड़ी सी जरा सी गर्मी लग रही है, थोड़ी बहुत दिन की, तो अच्छी टेम्परेचर है तो प्लांट में जल्दी से नए सूट्स आ जाएंगे। ये देखिए अलमंडा है जो कि बहुत सर्दी में अच्छे इनके फ्लावर नहीं लगते हैं। अभी इसमें धूप में रखे हैं तो मैंने वैसे पूरा प्लांट जो है प्रून कर दिया है, एक दो ब्रांच ही छोड़ रखी हैं। तो अलमंडा के प्लांट को अब जो है बहुत सर्दी में नहीं लाना चाहिए। दोस्तों ये मधुकामिनी का प्लांट है। मधुकामिनी के प्लांट को भी बहुत सर्दी में बहुत अच्छी ब्लूमिंग नहीं मिल पाती है, तो इन प्लांट को भी आपने लाना अवॉइड कर सकते हैं। दोस्तों वाटर प्लांट तो हर किसी को अच्छे लगते हैं। अगर आपके यहाँ धूप वगैरह बहुत अच्छी नहीं आती, नर्सरी में आपको वाटर प्लांट मिलते हैं, तो इनको अभी लाने की जगह जो है कुछ समय रुक जाइए, थोड़े दिन बाद ये प्लांट लाना ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों अडेनियम के प्लांट को भी अब बहुत ठंड में डोरमेंसी में जाते हैं, इनकी भी फ्लावरिंग कम होगी और कई बार प्लांट जो है फंगस के अटैक से मर जाते हैं, तो इस प्लांट को भी अब लाना अवॉइड करना चाहिए। दोस्तों पान की बेल अगर आप नर्सरी से लाते हैं तो आप सर्दियों में इनकी ग्रोथ कम होती है। इन प्लांट को भी इस समय नर्सरी से ना लाएं। तो आप जो बिगनर हैं, जो रेगुलर कई सालों से Gardening कर रहे हैं, उनको तो बहुत अच्छा अनुभव होता है, पर जो लोग बिगनर्स हैं, ऐसी चीज़ें देखते हैं, ले आते हैं फर्स्ट टाइम है, तो उनको लाना अवॉइड करना चाहिए इसको। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं अरीलिया के प्लांट की। ये बहुत सुंदर प्लांट होते हैं तो और जो है परमानेंट चलते हैं, पर इनकी इस समय ग्रोथ कम हो जाती है। तो ऐसे प्लांट जो है permanent plants को भी आप लाना अवॉइड कर, कई बार तो ये पत्ते गिरा देते हैं और प्लांट जो है मर जाते हैं। जब रात का पाला पड़ने लग जाएगा तब इन प्लांट की बचाना बहुत मुश्किल होता है, तो इसलिए ऐसे प्लांट को भी आप लाना अभी अवॉइड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आज आपको बहुत सारे ऐसे प्लांट के नाम बताए जिनको अभी आप लाए नहीं, जिनको लाना अवॉइड करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो, आज की जानकारी पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।